नमस्कार। प्रादेशिक समाचार दर्शन के आज के अंक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रादेशिक समाचार दर्शन एक ऐसा कार्यक्रम जिसके जरिए हम आपको बताते हैं कि पिछले एक सप्ताह में प्रदेश के विभिन्न जिलों में किस तरह के महत्वपूर्ण कार्यक्रम आयोजित हुए और आने वाले समय में क्या कुछ खास रहने वाला है। तो आइए आज के इस अंक की शुरुआत करते हैं। शिवपुरी जिले में बीते 19 से 25 दिसंबर तक सुशासन सप्ताह मनाया गया। इस दौरान जिले में प्रशासन गांव की ओर अभियान चलाया गया। इसी पर विस्तार से जानकारी दे रहे हैं हमारे शिवपुरी संवाददाता।
इस सुशासन सप्ताह के तहत जिले के सभी विकास खंडों में आम जनों की समस्या निराकरण के लिए विभिन्न स्थानों पर शिविर लगाए गए, जिससे ग्रामीणों को अपनी समस्या लेकर कार्यालय के चक्कर लगा, न लगाने पड़े। गांव में आयोजित इन शिविरों में ग्रामीणों के आवेदन देकर अधिकारियों ने उनका निराकरण किया। कलेक्टर अक्षय कुमार सिंह, पुलिस अधीक्षक राजेश सिंह चंदेल सहित वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी इस दौरान शिविरों में मौजूद रहे। यहाँ पर मौके पर ही लोगों की समस्याओं का निराकरण किया गया। शिवपुरी के विकासखंड के हाथौद, परोड़ा और पौरी ग्राम के परीक्षा और लुकपासा सहित अन्य स्थानों पर यह शिविर लगाए गए। यहाँ पर कलेक्टर मौजूद रहे, उन्होंने ग्रामीणों की समस्याएं सुनी। अधिकारियों ने चौपाल लगाकर ग्रामीणों की समस्याएं सुनी, पात्रता पर्ची, राशन वितरण, पेंशन आदि के संबंध में ग्रामीणों से पूछा। कलेक्टर अक्षय कुमार सिंह ने मौके पर उपस्थित एसडीएम को निर्देश देते हुए कहा कि शिविर में जो आवेदन आए हैं उनका तत्काल निराकरण किया जाए। शिविर में हितग्राहियों को विभिन्न योजनाओं के तहत लाभ प्रदान करते हुए स्वीकृति पत्र भी प्रदान किए गए। इसके अलावा कलेक्ट्रेट सभा कक्ष में अधिकारियों ने सुशासन की शपथ ली। अधिकारियों के लिए सुशासन सप्ताह के तहत एक कार्यशाला का आयोजन भी किया गया, जिसमें रिटायर्ड आईएएस अधिकारी और पूर्व में शिवपुरी जिले के कलेक्टर रह चुके आर के जैन इस कार्यशाला में उपस्थित रहे। उन्होंने अपने साथ अधिकारियों के साथ यहाँ पर अनुभव साझा किए। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए शिवपुरी से रंजीत गुप्ता।
उज्जैन से हमारे संवाददाता बता रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय जल महोत्सव के अंतर्गत जिले में क्या कुछ खास रहा।
केंद्र सरकार के जल शक्ति मंत्रालय के सहयोग से दीनदयाल शोध संस्थान और जन अभियान परिषद मध्य प्रदेश के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय जल महोत्सव का आयोजन 20 से 30 दिसंबर तक किया जा रहा है। अंतर्राष्ट्रीय जल महोत्सव सुजलाम के आयोजन के संबंध में जन अभियान परिषद मध्य प्रदेश के उपाध्यक्ष विभास उपाध्याय ने आकाशवाणी को बताया कि जल महोत्सव में पर्यावरण व भारतीय ज्ञान परंपरा पर आधारित समकालीन विमर्श स्थापित करने के लिए पंच महाभूत के जल तत्व पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय इस संगोष्ठी में देश विदेश के विशेष विशेषज्ञ आ रहे हैं, जो संगोष्ठी में जल संरक्षण पर चर्चा कर निष्कर्ष निकालेंगे। इन निष्कर्षों पर आधारित सुझावों का संकल्प जल संरक्षण के लिए पारित किया जाएगा। सुमंगल पंच महाभूत अभियान में 313 नदियों का जल लेकर आज कलश यात्रा प्रातःकाल साढ़े दस बजे सामाजिक न्याय परिसर से प्रारंभ होकर रामघाट तक गई। इस यात्रा में शिप्रा नदी पर इन जल को सम्मिलित किया गया। 27 दिसंबर को वैदिक जल तत्व पर विद्वानों के शोध पत्र सुमंगली का विमोचन आयोजन मालगुड़ी डेज पर किया जाएगा। 28 दिसंबर को सरसंघ चालक डॉक्टर मोहन राव भागवत के सानिध्य में महाकाल मंदिर परिसर में जल स्तंभ अनावरण व शिव महोत्सव संपन्न होगा। इस कार्यक्रम में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, स्वामी अदृश्य कोट सिद्धेश्वर जी महाराज मठाधिपति कनेरी मठ कोल्हापुर, सुरेश भैया जी जोशी निवृत्तमान सरकारवाह, ज्योतिरादित्य सिंधिया, आदर्श कुमार गोयल, राष्ट्रीय अभिकरण डॉक्टर अनुपम मिश्रा कुलपति सी यू एम्फॉल, डॉक्टर जितेंद्र जामदार उपाध्यक्ष मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद, अभय महाजन संगठन सचिव, डॉक्टर अतुल जैन महासचिव दीनदयाल शोध संस्थान कार्यक्रम में सहभागिता करेंगे। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए उज्जैन से हेमेंद्र नाथ तिवारी।
ये कार्यक्रम आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये कार्यक्रम यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं। विदिशा जिले में पिचासी हजार पांच सौ चौदह जरूरतमंद परिवारों के पक्के मकान का सपना साकार हुआ है। विस्तार से जानकारी दे रहे हैं हमारे विदिशा संवाददाता।
जिले में कच्चे मकानों में रहने वाले मजबूर और जरूरतमंद परिवारों के पक्के मकान का सपना प्रधानमंत्री आवास योजना से पूर्ण हो रहा है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जिले के ग्रामीण अंचल में अब तक निन्यानवे हजार चार सौ अड़सठ आवास स्वीकृत किए गए थे, जिसमें से पिचासी हजार पाँच सौ चौदह आवास पूर्ण किए जा चुके हैं।
ग्रामीण क्षेत्रों में सर्वाधिक पिचासी हजार पाँच सौ चौदह आवास पूर्ण किए जा चुके हैं। वहीं शेष आवासों का निर्माण भी द्रुत गति से किया जा रहा है। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए विदिशा से वेद प्रकाश शर्मा।
टीकमगढ़ जिले में स्वास्थ्य सुविधाओं को बढ़ावा देने के लिए टीकमगढ़ शहर में तीन संजीवनी क्लिनिक खोले जाएँगे। इसके लिए भी जमीन चिन्हित कर ली गई है। इसमें नए बस स्टैंड के पीछे चकरा तिराहा और बीड़ी मजदूर कॉलोनी को शामिल किया गया है। अधिक जानकारी के साथ जुड़ गए हैं हमारे टीकमगढ़ संवाददाता।
संजीवनी क्लिनिक बनने के बाद जिला अस्पताल में मरीजों का दबाव कम होगा और छोटी छोटी परेशानी के लिए मरीजों को अपने मोहल्ले के आसपास ही आवश्यक सुविधाएँ उपलब्ध होगी। शासन की मंशा है कि संजीवनी क्लिनिक के माध्यम से गरीब और दूर दराज में रहने वाले लोगों को उनके पास ही सुविधाएँ पूर्ण मुफ्त चिकित्सा सेवा उपलब्ध कराना है, ताकि गरीब लोगों को स्वास्थ्य सेवा के लिए दूर जाकर भटकना पड़े, किसी मरीज को पैसे के अभाव में स्वास्थ्य सेवा से वंचित न रहना पड़े। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर पी के माहौल ने बताया है कि संजीवनी क्लिनिक खोले जाने के लिए आवश्यक कार्रवाई शुरू कर दी गई है। नगर पालिका की ओर से बिल्डिंग बनाए जाने के बाद स्वास्थ्य केंद्र जैसी सुविधाएँ क्लिनिक में की जाएँगी। इसमें डॉक्टर सहित आवश्यक जाँच और निःशुल्क दवाओं की व्यवस्था रहेगी। गाइडलाइन अनुसार संजीवनी क्लिनिक में सामान्य ओपीडी परामर्श, गर्भवती महिलाओं की जाँच और टीकाकरण आदि शामिल है। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए टीकमगढ़ से भवन जैन।
सीधी जिले में इन दिनों खरीफ फसल धान का उपार्जन जोरों से जारी है। अधिक जानकारी हमारे सीधी संवाददाता से।
कलेक्टर साकेत मालवीय और खाद्य विभाग के प्रभारी एसडीएम नीलेश शर्मा द्वारा पिछले दिनों कई उपार्जन केंद्रों का निरीक्षण भी किया गया है और खरीदी केंद्रों पर निष्पक्ष और सही प्रक्रिया अपनाने के आवश्यक निर्देश भी दिए गए हैं। प्रभारी खाद्य अधिकारी नीलेश शर्मा द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार जिले में 45 उपार्जन केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें पंजीकृत किसानों की संख्या बीस हजार नौ सौ सतहत्तर है। वर्तमान में आठ हजार सात सौ तैंतीस किसानों द्वारा उपार्जन केंद्र में अपनी फसल को बिक्री किया जा रहा है। अभी तक में अड़तालीस हजार आठ सौ इक्कीस मीट्रिक टन धान का उपार्जन किया जा चुका है, जिसकी कीमत निन्यानवे दशमलव उनसठ करोड़ रुपए है। किसानों को बारह दशमलव अड़तालीस करोड़ रुपए का भुगतान किया जा चुका है। बात करें उपार्जित फसल की तो चौंतीस हजार चार सौ इक्यानवे मीट्रिक टन उपार्जित धान ट्रांसपोर्टेशन के लिए तैयार है। परिवहन किए गए किसानों की संख्या चार हजार पाँच सौ संतानवे है। अभी तक चौबीस हजार नौ सौ नौ मीट्रिक टन धान का कुल परिवहन किया जा चुका है, जबकि अभी तक चौबीस हजार दो सौ सत्तावन मीट्रिक टन से अधिक धान का परिवहन करना शेष है। इसके साथ ही 345 मीट्रिक टन धान को आला अधिकारियों ने रिजेक्ट कर दिया है। परिवहन प्रतिशत पर नजर डालें तो चौंसठ दशमलव इक्यानवे प्रतिशत है। पूरी खरीदी में बरदाने की संख्या एक लाख बाईस हजार पाँच सौ उनतीस है, जिसका जारी ईपीओ एक सौ इक्यावन बताया गया है। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए सीधी से मैं सचिंद्र मिश्र।
शहडोल जिले में एक ओर जहाँ रबी सीजन की बोनी का काम अंतिम चरण में है, वहीं समर्थन मूल्य पर धान खरीदी का काम जोर शोर से चल रहा है। इस बारे में अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे शहडोल संवाददाता।
जिले में रबी सीजन की बोनी का काम जारी है। इस महीने के अंत तक बची खुची बोनी का काम पूरा हो जाएगा। बीते साल तिरानवे हजार हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र में रबी सीजन की बोनी की गई थी, जिसमें सबसे अधिक गेहूं की बोनी हुई थी। इस साल अब तक अठासी हजार हेक्टेयर में बोनी हो चुकी है। सबसे अधिक साठ हजार हेक्टेयर में गेहूं की बोनी की गई है। बोनी का लक्ष्य लगभग चौरानवे हजार हेक्टेयर है। कृषि विभाग के उप संचालक अमर सिंह ने बताया कि जौ की खेती लगभग एक हजार हेक्टेयर में की गई है, जबकि गन्ने की बोनी नहीं हुई है। गेहूं के अलावा चना और सरसों की बोनी भी हजारों हेक्टेयर में की गई है। दूसरी ओर जिले में समर्थन मूल्य पर अब तक लगभग छह लाख क्विंटल धान की खरीदी हो चुकी है। इक्यावन खरीदी केंद्रों पर लगभग आठ हजार किसान अपनी फसल बेचने पहुँचे। इनमें से आधे से अधिक किसानों को भुगतान हो चुका है। धान उपार्जन का काम 16 जनवरी 2023 तक चलेगा, जिसके लिए इस साल छब्बीस हजार से अधिक किसानों ने अपना पंजीयन कराया है। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए शहडोल से मैं अरविंद पांडे।
प्रादेशिक समाचार दर्शन के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। अगले सोमवार हम आपको बताएँगे कुछ और जिलों में हुए महत्वपूर्ण आयोजनों के बारे में। तो अगले सप्ताह फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार। आलेख और वाचन स्वर संयुक्ता बैनर्जी। प्रस्तुति प्रादेशिक समाचार एकांश, भोपाल।